या मार दे मर दे तेरी हसावर चहतार दे या मार दे परजी तेरी हसावर मर दे तेरी हसावर चहतार दे या मार दे मर दे तेरी हसावर दे तार दे या मार दे परदी तरी है रामरे जहतारे जारमारे परदी तरी है रामरे तार दे यामरे परदी तेरी है जाबरे, जहतार ने या मारे जलिता मारे जलिता मारे जलिता के परदी तेरी है जाबरे? जहतार ने मारे जलिता मारे जलिता आओ देखें ताहाव देखे कितार दे यावाव देखे कितना सुन्दर है रो रो के कहूं तुझे खोना नहीं मुझे को तुझे रो रो के कहूं तुझे खोना नहीं मुझे रो रो के कहता तुझे खोना नहीं तुझे को तुझे रो रोक हुए कहता तुझे हो जाना है तुझे को ने रमान पुरी स्वाइकार ले चाहे तार दे आवार ले रमान पुरी स्वाइकार ले चाहे तार दे आवार ले वित्री एशाबरी तार दे आवार ले अरे भत्ती ऐसे समर्पित भाव से प्रभू के चरणों में चले जाओं क्योंकि उनका भाव ही है सर्ण अगत को राहिये तांतीन पर नहीं है और के द्वार पर गया कभी वापस नहीं आता देखें देवरिशी नारत ने ज्यामी और मेरागे को चेतन करने के लिए प्रयास्तुरु के कभी कानों में गीता का इस लोग कभी गायत्री कभी वेदों के पाथ कोई इस्षर नहीं पड़ता कुछ जेतना आती है फिर इस्थिर हो जाते है अंत में भंती ने सवाल किया माराज कारण तो बताओ मेरे पुत्र ग्यान और मेराग इवा से बृत और में बृत से इवा बड़ा सिंपल सा जवाब दिया समझाने के लिए अगर आपके घर में रसोई में पड़ी हुई चाकू की आवस्थिक्ता ना हो और प्रयोग में ना आये तो उसमें जंग लग जाएगा और निस्क्रिय हो जाएगा कि देवरिष्टी नारत ने कहा देखो यह कल्यूग है कल्यूग का गोल प्रभाव है कि यहां पर ग्यान और बैराग्य के लोग ग्राहत नहीं है इसलिए उनका मुल्यांकर ना होने के कारण वो अजेत हो गये हैं और ब्रज में भक्ती के ग्राहत बहुत हैं यहां की रेती में भक्ती का वास है यहां के कणकण में वास है इसलिए आप ब्रिद से इवा हो गए अनेक प्रियात कर रहे हैं रिदि शिद्धी आ गई हैं सारे नचत ग्रह तिधी वार अरे प्रियतन कर रहे हैं माराज लेकिल हैं कोई अशर नहीं हुआ अतानक आतास बारि होती है देवरिषी तुम्हारे द्वारा किया हुआ प्रयास निरर्थक नहीं होगा सर्थक होगा कर्मणे बाद इकारस्तों मा पलेशु करते हैं आकास बाणी हो गई लेकिन संत की भासा और देव की भासा दोनों गूड़ होती है देवरिशी पीड़ी तो हो रहे हैं कि मैं भक्ति का कोई भाव नहीं कर पाया मैं भक्ति का कोई स्थायोग नहीं कर पाया आकास बाणी ने तो सिर्फ इतना ही कहा है कि देवरिशी तुम्हारा प्रयास सार्थक होगा कि देवरिशी नारत के मन में खिन्नता है कि किस हिसाब से मैं भक्ति का दुख हरूँ मेरे भाई अगर आप कभी एक कल्पना करोगे न कि जीवन में कोई मेरे काम आये या ना आये जीवन में कोई मेरे काम आये ना आये परे परमात्मा मुझे इस लायक जरूर बना देना कि मैं किसी दुखी के आशु साफ कर सको तो होपार होने से कोही रोप ने से जिस दिन ये भाव आ जाए कि खुश रहे वो जो हमें जानते हैं खुश रहे वो जो हमें जानते हैं अरे खुश हम से ज़्यादा वो रहे जो हमें जानते में रूठो रूठना आपका अधिकार है लेकिन उनसे जो आपसे रूठा करते हैं लेकिन उससे क्यों आराज होते हो जो बदले में कुछ मांगता है नहीं सब उधार देता है ब्रह्म मोहुर्ट में उठते हो तब प्रभु आपके पास खड़ा होता है सोचता है चंदपल हरी भजन करेगा आपके पीछे पीछे चलता है अब करेगा यब करेगा लेकिन ग्रह कारण नाना जंजला साम तक आपको खुद से वाद करने का समय दिए इसलिए एक पल के लिए ही सही सारी चीजों से बिमक होकर हरी के सम्मक हो जाय करो बड़ा ही आनंत है हरी के सम्मक आना ही और कैसा होता है भाव हमारी बातों पर थोड़ा ध्यान देंगे कि सामने मेरे जिस दिन हो आ जाएंगे हर सब्द के दो अर्था यह भावार्त एक लच्छार्त हम जिस भाव से बोल रहे हैं इस भाव में समझे तो बेड़ा पार और हमारे भाव का अगर लच्छार्त हो जाय तो नाव दूबे मजधार कि सामने मेरे जिस दिन वो आ जाएंगे दूर सिकवे गिले सारे हो जाएंगे सामने मेरे जिस दिन वो आ जाएंगे बात करने लगेंगी ये आखे वहां बात करने लगेंगी ये आखे वहां तेरे चंचल जुबा कुछ न करेंगे तेरे चंचल जुबा कुछ न करद भात करंग tough घर से निकलो आज बिहारी जी से खूब जगडा करेंगे बिहारी आज मेरे बच्चे की साधी नहीं हो रही है खूब प्रियास करो आज गुरुदेव से बहुत लड़ाई करेंगे काभी समयवाद दरस हो रहा है लेकिन जब गुरुदेव के समक्ष पहुँचके सब कुछ भूल जाओ नेत्रों से जब कारुणता हो करुण अश्रुधाराय हो होटों में एक लाज और भै हो नेत्रों में एक खुमार हो पाने की तो उस दिन समझे गुरु कृपा बरस में लगी नहीं तो फिर ठाज का गुरु बाट का चेला साज पड़ी अखेला गुरु लोग भी कुछ अश्य करते हैं पहले कर फिर मर पहले कर फिर मर अब तू दच्छिना धर मैं जा रहा हूं मेरे आस्रम की वोड तू जा तेरे घर जब यह चीजे पैसे वाली नहीं हुए आपके समक्ष पांच करोड रुपया रग दोलाई राट को शिर में दर्द हो उससे बोलो जड़ा तेल लगा देल लगाए यो क्या अन्य जीवन यह वेद्धों ने कहा है कि यह कोने में अगर पांप का कमाया हुआ अर्थ यानि धनिक अच्छा होने लगए तो मानों का जीवन विर्थ हो जाता है कि अक्ठा करने का काम परमार्थ का है परमार्त कठा करो तो परमर्द की प्राप्ति यह अर्थ बेर्च है कल बताया जाना इबगीचे हजार होते हैं फूल खिलाये जाते हैं कुछ चणते हैं मजारों पे कुछ संसा में बिछाये जाते हैं बड़भागी है वो फूल जो गुरुचरणों में समर्पित हो गले का हार बन जाए नहीं तो ब्रह्मांडपुरी देहता रहे वो फूल खिले ही नहीं खिलने से पहले मुर्जा जाए जो गुरुचरणों में ना आता है अब आकी दुनिया की बात क्या करें कोल सुक्या बताए जरा कोई तन दुखी कोई मन दुखी कोई धन दुखी कोई पडोशी के सुक से दुखी एक बार क्या हुआ एक विक्ती ने बड़ी शुंदर सी तपस्या की जाम लगए आजान मुद्रव बड़े भगवान प्रसन होगे भगवान ने कहा मांग तुझे क्या चाहिए बुल मैं मन वांची तिक्छाओं वाली चीज़ चाहता हूँ ठीक है कहें यह जो मड़ी है ना यह आप अपने पास रखो इससे जब आप ले करके चिंतन करोगे ना तो आपको जो मांगोगे वो मिल जाएगा तालिया मजा जिवाव मिल जाएगा थोड़ी देर बाद परमात्मा ने कहा बाला किधर है बोले वर्दान मिल गया ना बोले हाँ बोले इदर सुन तुझे एक मिलेगा जब तु बांगेगा बगल वाले को दो मिलेगा ए बाजवाला ना बाला हो तो मजोना है कुटे को गोड़े की गती और आदमी को प्रगती नहीं अश्चियो लगती अब ले तो लिया गुरू की चीज वापस तो होती नहीं गर गया जिस काम से पडोसी का भला हो मेरे किसी काम के नहीं यह ले रख हमारी माताओं का आदत बहुत त्यारा है है सवाल के रखने का रख लिया एक दिन विचारी की इच्छा हुई कि कास मेरे बारा बेंजनों आज इकल नरे सुधी दिखावे के लिए लोग बहुत छी थे एक मास्टर जी आया हमारे पास बाला जी में कथा चल रही थी उन्नों ने का माराज्ट सुन्रेओ ज्यान देना उन्हें का माराज्ट मेरा ट्रांसफर करवाद हुई इस स्कूल में से आपका जानकार है जिसका हुआ अर्गनायजेसन है मैंने बोला कारण, बोले मेरी पत्नी है न, उसके कपाट में जितनी साडिया अथी सब एक बार पढ़ चुकी, पहेंच चुकी है, इसलिए उप कहीं और करवाद है, बोले इसके लिए, बोले हाँ, नहीं तो लोग ये बोलेंगे, ये तो रोज हुए ही पहेंच दिखावे की जिन्दगी, हाथ में लिया ध्यान ने, और उसने भाव कर लिया, भगवान छपन भोग चाहिए, सारी चीजे मिल गई, लेकिन उसे पता नहीं, पडोसी के घर दो दो हो रहा है, आ गया वो बंदा, अरे क्या कर रही, मुले कुछ नहीं, ये सब बदल कैसे गया, बोले ये मस्तू हाथ में लिए, मन में विचार किया, बजल गाए, सचा ना, सो जाए, सारा, अजे हूं के, सब पश्या करी न, पथाडी, फिर नाई केचा में, आवे हूं करूँ जे, ओला वह या आप ला लेक कर्चान नहीं दे तो, आवे बेबे मालो नबंदिं से गेगी ने, हू से ज्यादा होसियार हूँ, अगर मुझे ये पडोसी को दो लाब मिलेगा, तो नुकसान भी ऐसे ही तो होगा, ए भगवान, मेरे दरवाजे पे एक कूप बन जाए, पडोसी के दो, बोला, अभी कूप तो बना जिया, देखकर निकल जाएगा, मैं अपनी एक फोड लेता हूँ, दूसरे से काम चल जाएगा, पडोसी के दोनों फुड़वा देता हूँ, डूब के बल जाएगा, पड़ने का भगवान मेरी एक लेले, पडोसी के दोनों चले जाएगा, लेकिन भागवाची क्या कह रही है, चेस्ता अधस पुरादे सुभ्या सस्से बचनम दें, पापाय पर पी इननम, यहां पर भागवत कथा में आ करके भी, अगर आपने जीवन में बदलाव नहीं लाएं तो कोई महत करें, फिर दुखी और सुखी के बात करेंगे, तो दुखी को नहीं है, कथा में आरुप चेक्ता लानी है, इसलिए एक लाइन में बता सकता हूँ मैं आपको, कि सुखी को नहीं है, रूम रूम में जिसके प्यारे हरी का रूप समाएं, हरी सुख का सागर रोज नहाएं, जिसने हरी को नगाया, सुख का सागर रोज नहाएं, जिसने हरी को नगाया, सुख का सागर रोज नहाएं, जिसने हरी को नगाया, भक्ति को जना रहे हैं, बारे बारे समझा रहे हरी, हरी नाम चिंतन करो, देखिए अगर आपको प्रथम पल में सफलता ना मिले, तो निरास नहीं होना जाएं, जिसकी आस है, वो उदास है, क्योंकि आसा की एक बेटी भी है, उसका नाम है आत्रप्ति, आत्रपूरी नहीं हुई तो क्यों नहीं, मिला तो थोड़ा क्यों और जादा क्यों नहीं, भक्ति को देव इसी नारेश्त अंजा रहे हैं, और श्यम भक्ति के लिए प्रार्चना के लिए प्रार्चना जाएं,